हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? तो मेरे भाई यहाँ पर RRB JE के अंदर जो वैकेंसी आ चुकी है ना, उसमें एक बहुत बड़ा डाउट था बच्चों का कि जो हमारे सर्टिफिकेट हैं कब तक बन जाने चाहिए या किस डेट तक मान्य होंगे। ये एक बहुत बड़ा इशू है बच्चों में। कई बार इनके क्वेश्चन भी उन्होंने पूछा कमेंट सेक्शन में कि सर इसके बारे में बता दीजिए। तो ये वाला सेशन आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। और फॉर्म तो इतनी जल्दी मत फिल करिएगा कि अभी फॉर्म आया तुरंत फिल कर दें, भाई बाद में करेक्शन तो हो जाएगा, ठीक है, लेकिन आप यार उस करेक्शन के पीछे कम से कम एक महीने जब तक फॉर्म फिल होगा, एक महीने तो फॉर्म फिल होगा, उसके बाद जो भी करेक्शन डेट होगी उस पर आपका दिमाग लगा रहेगा कि कब करेक्शन करना है। तो ये गलती मत करिएगा, इतनी ज़्यादा जल्दबाजी करने की क्या ही ज़रूरत है यार, आराम से फॉर्म फिल करिएगा। अगर कहीं पर कोई डाउट है तो प्लीज़ आप पूछ जरूर लीजिएगा किस डेट तक का होगा मान्य, चाहे EWS का हो, OBC का हो, SC ST। याद रखिएगा, आप, आपको पता भी है कि एससी और एसटी वाला जो भी आपका सर्टिफिकेट होगा वो अपलोड भी करना, ठीक है ना, ये अपलोड करना, बाकी EWS और OBC का नहीं करना। चलिए यहाँ पर बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ों बता, कुछ चीज़ें बता दूं। ओपनिंग डेट एप्लीकेशन सबको पता था कि 30 है, और इसके बाद क्लोजिंग डेट कितना है, 29, ये भी आपको पता होगा सर एकदम। और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिटेल, यहाँ पर क्या है, dates for modification window. Modification window कब आपका ओपन होगा करेक्शन के लिए, 30/8 से ही 8, मतलब 8 दिन आपको पास टाइम होगा जब आप क्या कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं, करेक्शन फॉर्म में कर सकते हैं। लेकिन क्या कर सकते हैं, यहाँ पर भी एक क्वेश्चन मार्क है। देखिएगा जब आप फॉर्म फिल करते हैं ना तो डिटेल फील्ड क्रिएट, जब आप अकाउंट को क्रिएट करते हैं उसमें जितना भाई डेटा होगा, उसमें जितना डेटा लगेगा, जैसे नाम हो गया, मेल ईमेल हो गया, फोन नंबर हो गया, ये सारा कुछ नहीं चेंज कर सकते, पहले याद रखिएगा, ठीक है ना। और chosen RRB can not be modified, ठीक है ना, ये आप मॉडिफाई नहीं कर सकते। और आगे इसमें एक थोड़ा सा और एक ट्विस्ट है कि आपने अगर चेंज यहाँ पर मॉडिफिकेशन कर दिया और अगर आपका फीस सबमिट नहीं हुआ जो ढाई सौ रुपया है, तो मॉडिफिकेशन नहीं माना जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा इशू है यहाँ पर। और एक चीज बता दूं कि क्रूशियल डेट कौन सी है, claim S C S T OBC EWS की और ईबीसी। यहाँ पर ईबीसी है, एक ईबीसी स्टेटस है जो ईबीसी एक्चुअली आपका बिहार वगैरह में ज्यादा चलता है। फ्री रिजर्वेशन और रिलैक्सेशन ये कब से closing date submission online application. यहाँ पर देखिए जो भी आपका ये डॉक्यूमेंट होना चाहिए एस सी एस टी का, OBC का, EWS का, ईबीसी स्टेटस होना चाहिए, कब तक का होना चाहिए, closing date of submission of online application, ठीक ना। और यहाँ सीएन का इसका मतलब समझ लीजिए आप लोग, इसका मतलब ये है कि आपका लास्ट डेट जो होना चाहिए डॉक्यूमेंट का ये वाला होना चाहिए। टाइमिंग भी देख सकते हैं आप, ये आपका लास्ट डेट होगा डॉक्यूमेंट का, उसके पहले आपका डॉक्यूमेंट बन जाने चाहिए सारे तीस तक, और तीस के बाद कोई भी अगर डॉक्यूमेंट बना होगा तो मान्य नहीं होगा। हाँ, एक अलग केस होता है कि आपने डॉक्यूमेंट जैसे बनवाया, हो सकता है डॉक्यूमेंट आपके उस पर दो तारीख को आपको मिला, ठीक ना, लेकिन उसमें अगर तीस डेट पड़ा, कभी कभार ऐसे हो जाता है जैसे EWS आपको बनवाना हुआ, आपको वो नंबर दे देगा, ठीक ना, नंबर दे देगा, लेकिन वो डॉक्यूमेंट आपको बाद में देगा चार दिन बाद, तो वैसे भी एक्सेप्ट हो जाता, नंबर भी यहाँ डालना है तो याद रखिएगा। तो एक चीज़ तो ये आपको बता दिया मैं। और यहाँ पर अगर डेट ऑफ बर्थ की अगर बात करते हैं, जनरल और EWS का जो होगा ना, दो एक उन्नीस सौ नवासी के बाद का माना जाएगा। ओके, OBC का छियासी होना चाहिए, SC ST का चौरासी, और ऑल कैंडिडेट इसके बाद वाले 2007 से पहले नहीं फॉर्म फिल कर सकते, 18 से 36 साल था। और यहाँ पर एक चीज और है, ईबीसी इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लास जो है ना, यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा बहुत दिया गया है। यहाँ पर दिया क्या गया है कि आप जो बनवाएंगे, हाँ यहाँ पर बच्चों का एक डाउट ये भी आता है कि सर जो डॉक्यूमेंट है कहाँ से चाहिए। उज्जवल मिश्रा यही चीज बता रहा हूँ कि कहाँ से आपको बनवाना। देखिए अगर आप EWS का बनवा रहे हैं या SC ST का बनवा रहे हैं तो आपके तहसील में ही बन जाता है यार। जन सेवा केंद्र खुले होते हैं ना, आपके गांव में भी खुले होंगे, वहां से भी आपका बन जाएगा। वहां से बनवाइए, उसको सौ रुपया ज्यादा दीजिए और वो आपका दस दिन के अंदर बना के दे देगा, दस दिन लगेगा। Thank you उज्जवल यार, हाँ यार बहुत दिन बाद मुझसे मिले हो, लेकिन क्लास में आओगे तो बिल्कुल मुलाकात होगी। देखिए यहाँ डीएम से आपका एप्लीकेबल होगा या अदर रेवेन्यू ऑफिसर यहाँ लिखा हुआ है अप टू तहसीलदार लेवल, ठीक ना। रेवेन्यू ऑफिसर आपका लेखपाल होता है, लेखपाल भी हो सकता है, लेखपाल ही तो बनाता है, और उसमें तहसीलदार के साइन होते हैं। Sitting member of parliament Lok Sabha, मतलब लोक आपके ना बने तो अपने यहाँ के सांसद से जाके बनवाइए, संसद से जाकर बनवा लीजिए। Sitting member of parliament Rajya Sabha वाले से भी बनवा सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट एमपी मतलब जान पहचान हो, यूनियन मिनिस्टर का भी यहाँ चलेगा। यहाँ पर इतने लोगों का चलेगा, लेकिन इतना कहाँ जाओगे यार, किसी आगे आगे पीछे क्यों घूमोगे, सीधे यार लेखपाल को दो, लेखपाल को दो सौ रुपए दो, तुरंत बना के दे देगा चार दिन के अंदर, ठीक। और यहाँ पर जी समझ गए ना। और यहाँ पर अब देखा जाए मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन में बहुत साफ साफ लिखा है क्या, after the final submission of the online application if candidate wishes to further modify, change or correct any detail except detail fill in create an account form, और यहाँ पर choose the RRB he she may do so apply पेइंग मॉडिफिकेशन कितना? 250, कितना? 250। और ये नॉन रिफंडेबल होगा। अगर SC एस टी है, जैसे कोई कोई ये कह दें कि यार ढाई सौ रुपये वापस मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। वो उधर वाला जो फॉर्म फिल करने में लगेगा वो तो मिल जाएगा, लेकिन ये आपको नहीं मिलेगा, ठीक। और यहाँ पर एक साफ साफ लिखा, detail fill create account, the modification fee is to be paid by all candidate irrespective to community and category, okay. और यहाँ पर ये पैसा आपको बाद में रिफंड नहीं होगा, और अगर आपने करेक्शन मॉडिफाई कर दिया है लेकिन इसके बाद आपका पेमेंट नहीं हो पाया तो करेक्शन नहीं माना जाएगा। ये सारा पॉइंट आपको हो गया। तो मतलब 30 तारीख के पहले पहले आपके सारे डॉक्यूमेंट चाहिए। इनकम सर्टिफिकेट है ना सर? इनकम सर्टिफिकेट क्या करेंगे आप ठाकरे साहब? इनकम जो सर्टिफिकेट है उसी के माध्यम से तो EWS बनेगा, उसी से तो EWS आप बना पाएंगे। चलो ये सारा कुछ हो गया। और हाँ याद रखिएगा, अगर ये सारा कुछ हो गया तो भाई पढ़ाएं, मतलब अगर आप कहीं से पढ़ रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो पढ़ाई कर लो, क्योंकि आप सबको पता है कि आरआरबी ना छः सात साल बाद आई है, तो मौका के फ़ायदा उठाया जाए और इस बार सिलेक्शन लिया जाए यार, क्योंकि आप सबको पता है कि ये अभी जितने भी हैं, चाहे शंखनाद हो, यहाँ पर C B T one, C B T two, आपके लिए ये ज़्यादा बेनिफिशियल इस वजह से होगा कि नॉन टेक्निकल तो चलेगा चलेगा, उसमें ज़्यादा फोकस रहेगा, टेक्निकल भी एक दो सब्जेक्ट आपके चलते रहेंगे। इससे आपका एक फ़ायदा ये होगा कि जैसे सी बी टी वन आपका क्लियर होगा ना, तो सी बी टी टू के बीच में जैसे गैप कम मिलता है, मतलब एक से दो महीने मिलता है, तो दो महीने में टेक्निकल तैयार करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो भाई आपके ही अगर आपके आठ दस सब्जेक्ट इधर तैयार रहेंगे तो आपको आसान हो जाएगा, उधर मेरिट में आपके नाम भी आ जाएगा। तो शंखनाद वन पॉइंट जीरो जो बैच है ना, यहाँ पर देखिए आप चाहें तो तेईस सौ रुपये का है, इनरोल कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर डिस्काउंट चाहिए किसी भी प्रकार, प्रकार का तो आप क्या कर सकते हैं, वाई फाइव सेवन नाइन लगाकर ये आपको दो हज़ार रुपये का पड़ेगा, ठीक ना। ये दो साल की वैलिडिटी रहने वाली है। सर जिस फॉर्मेट में दिया है वैसे ही बनवाना है ना सर? सुनो अंजलि, यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं, ऐसा नहीं कि जिस फॉर्मेट में दिया है आपका तहसीलदार बनाना भी चाहिए, वो रिजेक्ट कर देते हैं, नहीं बनाते। वो बोलते हैं हम इधर उधर के कागजों पे नहीं बनाएंगे, वो अपने कागज पर बनाएंगे, अपने पेपर पर बनाएंगे, अपने प्रोफार्मा पे बनाएंगे जो उनके तहसील में प्रेजेंट होगा। तो इसकी प्रॉब्लम नहीं है कि ये जो दे रहे हैं उसी में हमको बनवाना है, याद रखना आपके यहाँ जो तहसील में हो प्रोफार्मा उसी में बनवा लीजिए, वो एक्सेप्टेड है यहाँ पर, ठीक। तो ये आप कर सकते हैं। और एक चीज मेरा मानना है कि आप ना महापैक में भी डायरेक्टली इनरोल कर इनरोल कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको 27 मंथ का है और यहाँ पर भी कूपन कोड वही लगेगा वाई फाइव सेवन नाइन, सत्ताईस सौ इकसठ रुपये का आपको पड़ेगा। ऐप को डाउनलोड करके करेंगे, कॉइन्स वगैरह लगाएंगे तो कुछ छूट मिल जाएगा सौ पचास रुपये। क्या है, एस सी एस टी के लिए भी लगभग एस टी के लिए भी लगे, एस टी के लिए क्यों लगेगा EWS? ये जनरल वालों के लिए है भाई EWS, ये तो जनरल वालों के लिए है।
और EWS बनवाइएगा तो बहुत सोच समझ के बनवाइएगा, ऐसे मत बनवाइएगा कि घर पे भाई आ रहा है 5 लाख रुपए महीने, 10 बीघा खेत है, 50 बीघा खेत है और बनवा लिए आप EWS। अभी सुने होंगे एक केस IAS वाला, तो थोड़ा सोच समझ के बनाइएगा, मतलब हाँ ठीक ना। चलो इसी के साथ वाइंड अप करते हैं। आई होप आपको सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो सेशन को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Okay bye bye, thank you.